हेलो गाइस, मेरा नाम अनूप है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं Anup guptaa. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार अपने वेबसाइट के पोस्ट को गूगल के ऊपर फास्टली इंडेक्स करवा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए मैं आपको 5 फैक्टर्स बताऊंगा, प्लस में एक बोनस टिप दूंगा। अगर आप इन 5 फैक्टर्स को फॉलो करते हैं तब भी आपकी इंडेक्स नहीं होती है तो मैं आपको एक लास्ट में बोनस टिप दूंगा। अगर आप उसको फॉलो करते हैं तो आपकी पोस्ट 100% गूगल के ऊपर इंडेक्स करेगी। तो चलिए दोस्तों अब वीडियो को डिटेल में समझते हैं। तो गाइस जो मेरा पहला फैक्टर है उसका नाम है इंटरनल लिंकिंग। तो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए, अपनी वेबसाइट के पोस्ट लिखने के बाद उसका इंटरनल लिंकिंग करना चाहिए। अब आप इंटरनल लिंकिंग में किन किन चीज़ों का ध्यान रखेंगे वह भी मैं आपको बता देता हूँ। तो इंटरनल लिंकिंग के अंदर आपको दो चीज़ों को विशेष रूप से ध्यान रखना है। पहला कि आपको अपनी पोस्ट के अंदर इंटरलिंकिंग करनी है, प्लस में जो आपने अभी पोस्ट लिखी है उसकी एक पॉपुलर पोस्ट के अंदर इंटरलिंकिंग करनी है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, मैंने अपनी वेबसाइट के इस पोस्ट के अंदर दो इंटरलिंकिंग करी है और प्लस में इस पोस्ट की एक अन्य पोस्ट के अंदर एक अलग से इंटरलिंकिंग करी है। आपको यह करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि मैंने यहाँ पर इंटरलिंकिंग किस प्रकार की है। अगर आप कोई पोस्ट लिख रहे हैं, ठीक है, और उस पोस्ट का रिलेशन किसी अन्य पोस्ट से नहीं बन रहा है तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, ऑल्सो रीड कर कर भी इंटरलिंकिंग बना सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर बनाई हुई है। तो गाइस आपको पोस्ट लिखने के बाद 101% अपनी वेबसाइट के पोस्ट की इंटरनल लिंकिंग करनी है, क्योंकि इंटरनल लिंकिंग बहुत बड़ा फैक्टर है आपकी वेबसाइट की पोस्ट को इंडेक्स करवाने में और आपकी वेबसाइट के पोस्ट को रैंकिंग इंप्रूव करने में। तो पहला फैक्टर हमारा है इंटरनल लिंकिंग, ठीक है। इंटरनल लिंकिंग करने के बाद जो हमारा दूसरा फैक्टर आता है वह होता है पिंग वेबसाइट। आपने पोस्ट लिख दी है, ठीक है, उसकी इंटरलिंकिंग कर दी है और उसको पब्लिश कर दिया है। Then उसके बाद आपको क्या करना चाहिए, कम से कम 2 पिंग वेबसाइट्स के ऊपर अपनी पोस्ट को सबमिट करना चाहिए। तो इसके लिए मैं दो वेबसाइट है, एक का नाम है पिंगोमैटिक, दूसरे का नाम है पिंगलर। इनका यूज़ करता हूँ अपनी वेबसाइट का सबमिशन गूगल के अंदर या अन्य सर्च इंजन के अंदर करने के लिए। तो हम कैसे करते हैं पिंगोमैटिक के अंदर, पिंगोमैटिक में गए, यहाँ पर मैंने ब्लॉग नाम रखा, यहाँ पर अपनी वेबसाइट का एड्रेस पुट किया और सेंड पिंग्स के ऊपर क्लिक कर दिया। तो पिंगोमैटिक क्या करेगा, मेरे जो पिंग्स है उसको जितने भी मेरे सर्च इंजन से या फीड बना जो भी चीज़ें उनके पास क्या कर देगा, सबमिट कर देगा, ठीक है। Then उसके बाद हम यूज़ करते हैं पिंगलर का। पिंगलर में हम क्या करते हैं, यहाँ पर अपना ब्लॉग का टाइटल लिखा, यहाँ पर अपना वेबसाइट एड्रेस लिखा और यहाँ पर अपनी नीच सेलेक्ट करके पिंग्स पे क्लिक कर देते हैं। तो यह क्या करता है, कम से कम 100 सर्च इंजन के ऊपर हमारी वेबसाइट के पोस्ट को सबमिट कर देता है। तो गाइस ये हो गया आपका दूसरा फैक्टर। पहला इंटरलिंकिंग आपको करना है, then उसके बाद आपको पिंग वेबसाइट के ऊपर अपनी पोस्ट को सबमिट करना है। Then आपका तीसरा काम है अपनी वेबसाइट के पोस्ट को कम से कम 5 सोशल बुकमार्किंग साइट के ऊपर सबमिट करना है। तो आप किस किस वेबसाइट का यूज़ कर सकते हैं वह भी मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइस जो मैं पहली वेबसाइट है उसका यूज़ करता हूँ वह है ट्विटर। पोस्ट लिखते हैं मैं ट्विटर के ऊपर अपनी पोस्ट को सबमिट करता हूँ। Then उसके बाद मैं ट्विटर नाम की वेबसाइट है इसके ऊपर अपनी पोस्ट को सबमिट करता हूँ, ठीक है। Then LinkedIn के ऊपर अपनी पोस्ट को सबमिट करता हूँ, ठीक है। Then Facebook के ऊपर अपनी पोस्ट को सबमिट करता हूँ।
एंड इसके बाद हमारा फाइनल आता है टम्बलर। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ टम्बलर, क्योंकि यहाँ से आपको आपकी वेबसाइट के लिए बैकलिंक भी मिल जाते हैं। तो इन 5 वेबसाइट्स के ऊपर मैं क्या करता हूँ, अपनी पोस्ट को सबमिट करता हूँ, ठीक है। तो इससे क्या फ़ायदा होता है कि हमारी जो पोस्ट है वो गूगल के ऊपर रैंक भी करती है, उसके ऊपर ट्रैफिक भी आता है, और जो हमारा गूगल होता है वह सोशल बुक मार्किंग साइट के ऊपर बहुत ज़्यादा विजिट करता है। जैसे वो सोशल बुक मार्किंग साइट पर विजिट करेगा और उसको आपकी वेबसाइट का लिंक मिलेगा, तो वह इस लिंक के थ्रू क्या करेगा, आपके जो पेजेस हैं, आपका जो वेबसाइट का जो आपने नया नया पेज लिखा है उसके ऊपर भी आ जाएगा और उसको रैंक करवा देगा। तो आपको कोशिश करनी है कम से कम 5 सोशल बुक मार्किंग साइट के ऊपर अपनी वेबसाइट के पोस्ट को सबमिट करना है। तो ये हो गया हमारा तीसरा फैक्टर। अब हम आते हैं चौथे फैक्टर के ऊपर। तो चौथा फैक्टर हमारा साइट मैप सबमिट करना। अब बहुत से लोग पूछते हैं कि गाइस हमने एक बार साइट मैप लिख लिया है तो क्या हम इसे बार बार सबमिट करें? तो गाइस मैं ये कहता हूँ, जब भी आप अपना पोस्ट लिखते हैं तो जितनी बार आप पोस्ट लिखें उतनी बार ही अपनी वेबसाइट का साइट मैप मैनुअली ही पुट करें, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अपना जो वेबसाइट है उसको Google Search console के अंदर ओपन कर लेंगे और यहाँ पर क्या कर देंगे, अपनी वेबसाइट का जो साइट मैप है, जैसे ये वाला साइट मैप है, तो मैं यहाँ से क्या कर लूँगा, इसको कॉपी कर लूँगा और कॉपी करने के बाद इसको अगेन क्या कर दूंगा, सबमिट कर दूंगा। सबमिट करने का ये फायदा होता है कि आपकी साइट मैप जल्दी से गूगल के ऊपर आ जाती है और सबमिट होने से गूगल की विजिबिलिटी बढ़ जाती है, आपकी वेबसाइट की विजिबिलिटी गूगल के सामने आ जाती है और वह उसको आसानी से रैंक करवा देता है। तो साइट मैप सबमिशन बहुत ज़्यादा जरूरी है, आपको अपनी वेबसाइट का साइट मैप जरूर जरूर सबमिट करना चाहिए। तो ये हो गया हमारा चौथा फैक्टर। अब आता है हमारा पांचवा फैक्टर। तो पांचवा फैक्टर है आपको अपनी वेबसाइट का इंस्पेक्शन करना है, ठीक है। जो भी आपकी पोस्ट है उसको आपको क्या करना है, इंस्पेक्शन करना है, ठीक है। इंस्पेक्शन जब आप करेंगे तो यहाँ पर आपको लिखा आएगा URL is not on Google, ठीक है। तो उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, टेस्ट लाइव URL के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप टेस्ट लाइव URL के ऊपर क्लिक करते हैं तो गूगल बोर्ड के नजरिए से ही आपकी वेबसाइट की पूरी यहाँ पर इंफॉर्मेशन आती है। तो इसका मतलब क्या है, गूगल बोर्ड एक तरीके से आपकी वेबसाइट के ऊपर विजिट ही कर रहा है। अगर वो आपकी वेबसाइट के ऊपर विजिट करता है तो विजिट करने के साथ साथ वो आपकी वेबसाइट के पोस्ट को इंडेक्स कर देता है। तो इसलिए आपको URL inspection जरूर जरूर करना चाहिए। तो गाइज ये हो गया आपके 5 टिप्स। अगर आप इन 5 टिप्स को फॉलो करते हैं तो आपकी वेबसाइट के पोस्ट को इंडेक्स होने के 90% चांसेस है। परंतु फिर भी आपकी वेबसाइट की पोस्ट इंडेक्स नहीं हो रही है तो लास्ट में आपको बोनस टिप भी बता देता हूँ। सपोज करो ये पोस्ट आपकी इंडेक्स नहीं हो रही है तो आपको क्या करना है, इस वेबसाइट का जो पोस्ट है उसका URL change करना है। जैसे यहाँ पर क्या लिखा है, जय श्री कृष्णा शायरी इन हिंदी, तो आप इसको लिख सकते हैं जय श्री कृष्णा, इतना करके छोड़ दें, ठीक है। अब आप कैसे URL change करेंगे वह मैं आपको बता देता हूँ। तो वर्डप्रेस की वेबसाइट के अंदर आपको क्या करना है, यहाँ पर आना है और संपादन में जाकर अपनी वेबसाइट का URL change करके अपडेट के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। अपडेट पे क्लिक करने के बाद आपको दोबारा किस पर आना है, गूगल सर्च कंसोल के ऊपर आना है, ठीक है। अगेन साइट मैप सबमिट करना है और अगेन URL inspection करना है। तब मेरी गारंटी है अगर पहले 5 फैक्टर्स में आपकी वेबसाइट की पोस्ट इंडेक्स नहीं हुई है तो जो आप लास्ट में URL को चेंज करेंगे और उसको दोबारा दोबारा अगेन सबमिट करेंगे तो आपकी वेबसाइट की पोस्ट 24 घंटे के अंदर इंडेक्स हो जाएगी। तो गाइस इन 5 फैक्टर और इस बोनस टिप की मदद से आप अपनी वेबसाइट की पोस्ट को गूगल के ऊपर इंडेक्स करवा सकते हैं। तो गाइस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को शेयर व सब्सक्राइब करें, बस को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।